सो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि HDFC bank का स्टेटमेंट कैसे निकाल सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका अकाउंट HDFC में और HDFC bank account का स्टेटमेंट आप घर बैठे ही निकालना चाहते हैं तो बिल्कुल आप निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप एक महीने का बैंक स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं या छः महीने का या तीन महीने का या फिर दोस्तों आप एक साल का या फिर दो साल का बैंक स्टेटमेंट घर बैठे ही निकालना चाहते हैं तो बिल्कुल आप निकाल सकते हैं। इसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, HDFC के मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद एम पिन डालकर लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों HDFC mobile banking में अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो ये वाला वीडियो आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर बहुत ही आसानी से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको करना क्या होगा, एम पिन डालकर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन होने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे सेविंग अकाउंट ऑप्शन दिखाई देता है। यहाँ पर छोटा सा एक एरो दिखाई देगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों बैंक का स्टेटमेंट निकालने के लिए नीचे में स्टेटमेंट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटमेंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल सा आपको स्टेटमेंट के सामने में एक एरो दिखाई देगा, इस एरो पे ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। अब जैसे ही दोस्तों यहाँ पे एरो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ट्रांजैक्शन यहाँ पे शो कर जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा नीचे में रिसेंट ट्रांजैक्शन का, तो सिंपल से आपको रिसेंट ट्रांजैक्शन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही रिसेंट ट्रांजैक्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे बोल रहा है करंट मंथ का निकालना है या लास्ट मंथ का निकालना है या फिर दोस्तों तीन महीने का निकालना है या छः महीने का निकालना है या फिर दोस्तों करंट फाइनेंशियल ईयर का निकालना है या फिर दोस्तों आप लास्ट फाइनेंशियल ईयर का निकालना है या फिर दोस्तों सबसे लास्ट में सेलेक्ट डेट रेंज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करके डेट वाइज करके दोस्तों अपना बैंक स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर अब मैं यहाँ पे छः महीने का स्टेटमेंट निकालना चाहूँगा तो मैं छः महीने पे क्लिक करूंगा। अगर दोस्तों आप करंट ईयर का निकालना चाहते हैं तो करंट ईयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं डेट वाइज निकालना चाहता हूँ, मैं दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा ट्रांजैक्शन निकालूंगा तो आपको करना क्या होगा, सेलेक्ट डेट रेंज का ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करके रख देना है, ठीक है। डाउनलोड वाला ऑप्शन जैसे ही सेलेक्ट करके रखेंगे उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट डेट रेंज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट डेट रेंज के ऑप्शन पे फिर से आपको क्लिक करना है। उसके बाद स्टार्टिंग डेट और एंड डेट डाल देंगे। जैसे कि यहाँ पे फ्रॉम में स्टार्टिंग डेट डाल देना है और टू में दोस्तों एंड डेट डाल देना है। जितने दिन से जितने दिन का दोस्तों यहाँ पे स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं वो डेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग डेट सेलेक्ट किया, फ्रॉम में क्लिक किया और दोस्तों मैं डेट यहाँ पे सबसे पहले ईयर, उसके बाद मंथ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डे सेलेक्ट करके नीचे में ओके वाले ऑप्शन पे जरूर आपको क्लिक करना है, तभी दोस्तों आपका यहाँ पे डेट सेलेक्ट होगा, ठीक है। मैं अपना डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों मैं ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों मैंने स्टार्टिंग डेट सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों टू पे क्लिक करके इन डेट यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेम प्रोसेस में सबसे पहले आपको ईयर, उसके बाद मंथ, उसके बाद डे सेलेक्ट करके ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे एंड डेट भी सिलेक्ट हो जाएगा। अब नीचे में फॉर्मेट दिया गया है, फॉर्मेट दोस्तों यहाँ पे पीडीएफ में आप यहाँ पे रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना सही से। उसके बाद नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, पीडीएफ फाइल डाउनलोड सक्सेसफुली, यानी दोस्तों आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर में स्टेटमेंट का पीडीएफ फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। अब मैं उस पीडीएफ को ओपन कर लेता हूँ। जैसे मेरा पीडीएफ है इसको मैं क्लिक किया और दोस्तों कुछ ही सेकंड में मेरा पीडीएफ यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जैसे इस पीडीएफ को मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के यहाँ पे बोल रहा है किसमें ओपन करना चाहते हो, ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आपका स्टेटमेंट यहाँ पे शो हो जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेरा दोस्तों नया अकाउंट है इसलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं किया है, तो मेरा एक ही पेज में दोस्तों यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट शो कर दिया गया है। ठीक है, अगर दोस्तों आपका पुराना अकाउंट होगा और जितना ट्रांजैक्शन आपका हुआ होगा, जितने डेट में आप सेलेक्ट किए होंगे, तो दोस्तों उतना ही दोस्तों पेज में आपका यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट शो कर जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों बैंक स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं एचडीएफसी का, बिना बैंक जाए घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फोन।